Hello, good morning student, welcome to E classes. देखिए बच्चों, हम आपका हिंदी का पार्ट दो पढ़ रहे हैं। पाठ का नाम है गुस्से का अंत, जो मैंने पिछले वीडियो में दोनों पैराग्राफ का अच्छे से अर्थ रीडिंग समझा दिया था और अच्छे से पढ़ लिए थे। मुझे होप है कि आप लोगों को पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसका थर्ड पैराग्राफ इस वीडियो में पढ़ेंगे। देखिए बच्चों, मैं रीडिंग करती हूँ, फिर इसको अच्छे से समझेंगे। तो आपको भी इसको अच्छे से रीड करना है और समझना है। देखिए तो ये हम इस वीडियो में, इस पाठ में किसके बारे में पढ़ रहे हैं? रूपा के बारे में पढ़ रहे हैं। तो देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ, तब उसकी माँ ने उसे समझाते हुए कहा, देखा गुस्से में तुम्हारा चेहरा कितना भद्दा हो जाता है। अगर तुमने गुस्सा नहीं छोड़ा तो कोई तुम्हें प्यार नहीं करेगा, तुमसे बात नहीं करेगा, तुम्हारे साथ खेलेगा नहीं। इतना ही नहीं, तुम अपनी सुंदरता भी खो दोगी। तुम्हारा नाम है रूपा, अपने नाम के अनुरूप बनो, गुस्सा करके अपना सुंदर रूप मत बिगाड़ो। रूपा को माँ की बात समझ आ गई। उसने अपने गुस्से पर काबू करना शुरू किया। धीरे धीरे उसने गुस्सा करना ही छोड़ दिया। अब सब लोग उसे प्यार करते, साथ ही वह और अधिक सुंदर दिखने लगी। तो देखिए बच्चों, ये आपका पूरा पाठ हो गया। अब इसको समझिए। तभी उसकी माँ ने समझाते हुए कहा, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब वो रूपा का ने जो फूलदान लाया था और वो फूलदान अखिल के हाथ से टूट गया था, तो वह बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई थी। तो उसकी माँ ने क्या किया, रूपा के सामने एक आईना लाया है ना, और उसके बाद में उसे दिखाया। तो तभी उसकी माँ ने समझाते हुए कहा, देखा गुस्से में तुम्हारा चेहरा कितना भद्दा दिखाई देता है। भद्दा का मतलब जो अच्छा नहीं दिखता। और अगर तुमने गुस्सा नहीं छोड़ा तो तुम्हें कोई प्यार नहीं करेगा। रूपा की माँ क्या कहती है कि अगर तुमने गुस्सा करने की आदत नहीं छोड़ी तो तुमसे कोई प्यार भी नहीं करेगा और तुमसे कोई बात नहीं करेगा और तुमसे कोई खेलेगा भी नहीं। कहने का मतलब ये है कि देखो बच्चों, अगर आप बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हो, अगर आपके कोई फ्रेंड है या दोस्त है, अगर आप उनसे बहुत ज़्यादा गुस्सा रहते हो, है ना, बात बात पर गुस्सा करते हो, तो आपके कोई मित्र बनेंगे क्या? नहीं। तो यही समझाया किसने, रूपा को उसकी माँ ने कि देखो बेटा, गुस्सा करने के कारण तुम्हारे कोई मित्र भी नहीं बनेंगे और तुम्हें तुम्हारे साथ कोई खेलेगा भी नहीं और तुम अपनी सुंदरता भी खो दोगी। तो रूपा की माँ ने क्या कहा कि तुम जितनी सुंदर दिखती हो वो भी नहीं दिखाई दोगी। काय की वजह से? गुस्से की वजह से। फिर क्या कहा? तुम्हारा नाम है रूपा। उसने, उसकी माँ क्या कहती है कि तुम्हारा क्या नाम है? रूपा। अपने नाम के अनुरूप बनो। अनुरूप यानी अनुसार, उसके अनुसार बनो। गुस्सा करके अपना सुंदर रूप मत बिगाड़ो। रूपा की माँ क्या कहती है उसे कि गुस्सा करके अपना सुंदर चेहरा खराब मत करो। रूपा को माँ की बात समझ आ गई। रूपा जो थी उसको अपनी माँ की बातें पूरी समझ में आ गई, क्योंकि उसने जब अपना आईने में चेहरा देखा गुस्सा वाला तो उसे बहुत बुरा लगा। उसने अपने गुस्से पर काबू करना शुरू कर दिया। काबू करना यानी वश में करना, यानी गुस्सा करना छोड़ दिया। धीरे धीरे उसने गुस्सा करना भी छोड़ दिया। किसने? रूपा ने। अब सब लोग उसे प्यार करते हैं। कौन? जितने भी घर के लोग हैं, पड़ोस के लोग हैं, सब किससे प्यार करते हैं? रूपा से प्यार करते हैं। साथ ही वह और अधिक सुंदर दिखने लगी। कौन? रूपा। तो देखिए बच्चों, इस पाठ से क्या, इस पाठ का क्या उद्देश्य है और क्या समझ में आया आपको कि गुस्सा करना अच्छी बात है क्या? नहीं, गुस्सा करना बुरी बात है। तो देखिए, बच्चों को नुकसान पहुंचाने वाले मनो, मनोभावों से उनकी रक्षा करना, यानी कि गुस्सा करने के कारण हम कुछ भी चीज़ों का नुकसान कर सकते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो आप भी अब क्या करोगे? गुस्सा नहीं करोगे। ये ले, इसके लिए पाठ दिया गया है बच्चों कि आज के बाद अब आप गुस्सा नहीं होगे और कोई भी चीज़ की जिद नहीं करोगे, है ना। तो गुस्से का अंत समझ में आ गया, ये पाठ हमको क्यों दिया गया है। और हमें किसी से भी प्रेम करना चाहिए। अपने आसपास के जीव जंतु, पेड़ पौधे, मनुष्य जितने भी लोग हैं उनसे हमें प्रेम करना चाहिए। अब नेक्स्ट वीडियो।